वही बजाएँगे आप लाख कुछ कर लीजिए आज भर ढील द ढूंढी जनी छील द देवरा ढूंढी चटना बा डॉट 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 फलना ढीम का जो भी है।
हम्म।
आपसे पूछेंगे जी कि हम क्या गाएँगे नहीं गाएँगे?
हम्म।
हम आज़ाद हैं ना जी?
हम्म।
आज़ाद हैं हम। मेरा जो मन करेगा हम वो गाएँगे।
हम्म। है।
हम हम ही गा रहे हैं तो अश्लील है दुनिया गा रहा है अश्लील नहीं है।
हम्म।
आर्केस्ट्रा का मतलब ये है कि बजा करके इन लोगों का कहानी ये है कि रात भर माजा ले लिए सवेरे जाके सूत रहे हैं आराम से।
हम्म।
ठीक है? एक मिनट मैं जवाब दूँ।
भता भतार खेसरिया भतार क्यों होगा? किसी भी लड़की का भतार खेसरिया क्यों होगा?
मैं जब मैंने क्या बोला? भतार।
हम्म।
भतार का मतलब ये क्या है कि जो आपका भरण पोषण पूरा करे।
हम्म।
हमारा भोजपुरी में।
क्या खेसारी जी पूरी लड़की समाज का भरण पोषण पूरा कर रहे हैं?
मैंने खेसरिया कोनो शादी ब्याह में आप भक्ति जागरण तक एकदम बजा के ना चलीजिएगा सुकून से रह जाइएगा।
हम्म।
इस शो की प्रायोजक है माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड मतलब a complete floor solution new zero mile Dadar road MUZAFFARPUR.
एक सवाल रहेगा आपसे कि दस दे के किस ला और बीस दे के मिस ला आ, ये क्यों गाया आपने और इसका मतलब क्या है?
दस दे के किस ला बीस दे के मिस ला दस दे के किस ला। ऑर्केस्ट्रा में जब दीदी आप स्टेज देखिए आप।
कभी नहीं देखे।
नहीं के देखले तो हम बता देते का होला ऑर्केस्ट्रा में। चार गो लौंडिया चढ़ के ना चली सो नीचे के जितना रंगदार कुल से जाके पैसा लुटावे सो उनकरा पर।
हम्म। हम्म।
ठीक है ऑर्केस्ट्रा का मतलब ये होता है कि गाना कोई भी गाना हो उसमें बजना ही बजना है।
हम्म।
ठीक है ऑर्केस्ट्रा का भी यूट्यूब पे सर्च करके देखिएगा।
हम्म।
ये गाना प्रॉपरली ऑर्केस्ट्रा के लिए दस दे के किस ला बीस दे के मिस ला।
हम्म।
यानी दस दे के किस ला। ऑर्केस्ट्रा में क्या है नहीं है ऑर्केस्ट्रा में तो आप भक्ति जागरण बजा के नाच नहीं सकती हैं।
हम्म।
शादी ब्याह में भी जाइएगा ना अच्छे अच्छे घरों में देखा है जब मैं आई सुहाग वाली रात रे वही गाना पे औरतें डांस करती हैं।
हम्म।
यूट्यूब पे उठा के जरा देखिएगा।
ऑर्केस्ट्रा को ठीक मानती हैं?
नहीं मानते लेकिन आजकल नहीं होना चाहिए लेकिन अच्छा एक बात बताइए लोग गाना क्यों गाता है जी?
समाज के लिए होना चाहिए ऑर्केस्ट्रा।
इंटरटेनमेंट के लिए गाता है ना आप हमको जवाब दे सकती हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
गाना लोग इंटरटेनमेंट के लिए गाता है।
हम्म।
अब लोग अपना हरासमेंट थकान को दूर करने के लिए गाना सुनता है। गाना कोई सीरियसली में तो सुनता नहीं है ज़िंदगी में आज तक है?
हम्म। हम्म।
हम लोग ऑर्केस्ट्रा गाना गाना बस सुन करके वो मज़ा ले रहा है ले रहा है ना?
हम्म। हम्म।
सैड गाना गाते हैं हम लोग तो आप लोग अपना दिल का दर्द सुन करके बयां करती हैं कि भाई चलो दिल में दर्द है तो मतलब ए दिल के दर्द दिल जो सुकून मिले दिल को थोड़ा तसल्ली मिले कोई छोड़ के चला गया कोई भाग गया कोई लिपट गया निपट गया जो भी कहानी है।
थोड़ा सुकून मिले। हम्म।
उस ऑर्केस्ट्रा वैसा होता है। ऑर्केस्ट्रा का मतलब ये होता है ना कि माइंड फ्री करना।
हम्म।
ऑर्केस्ट्रा समाज के लिए तो भक्ति जागरण में आप रह जाइएगा।
माइंड फ्री करना ऑर्केस्ट्रा को सही मान रही हैं वहाँ पे चार पांच लड़की नाचती है अश्लील अश्लील गानों पे छोटे छोटे कपड़े पहन के और जो हमारा पुरुष समाज है वो उनको देखता है उन पे पैसे लुटाता है।
अच्छा एगो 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 बात एगो बात बताइए। एगो बात बताइए।
ऑर्केस्ट्रा को सही मान के और ऑर्केस्ट्रा के लिए गा रही मतलब कहीं ना कहीं ऑर्केस्ट्रा को प्रमोट कर रही हैं आप।
एगो एगो बात बताइए। रउरा हमरा के एगो बात बताई बंगाल की जितनी लड़कियाँ जितनी लड़कियाँ काम कर रही है जितनी लड़कियों का ऑर्केस्ट्रा से घर चल रहा होगा आप जानती हैं कितनी लड़कियों का इस काम से घर चल रहा होगा?
हम्म। हम्म।
काम दीदी इस लाइन में कोई भी छोटा या बड़ा नहीं होता है जो ऑर्केस्ट्रा में नाचने वाली डांसर हो उसको भी हम उतना ही रिस्पेक्ट करते हैं और जो उस कुर्सी पे म्यूजिक डायरेक्टर है उसको भी हम उतना ही रिस्पेक्ट करते हैं।
हम्म।
क्योंकि इस दुनिया में कोई उसकी भी कोई ना कोई मजबूरी होगी जिस वजह से बेचारी आई है ठीक है?
हम्म हम्म। लेकिन उसकी मजबूरी का फायदा उठाते हैं वही समाज के लोग।
क्या बोले?
और वो लोग उसी गंदे-गंदे गाने पे गाते हैं, मतलब नाचते हैं।
ओकर घर तो ओकरे से नु चलेला। अभी से थोड़ी देर पहले हम का कहनी, हम लोग विक्रेता हैं, जो मार्केट में बिकेगा वही गाएँगे। मैंने आपको दस बार ये बात बता चुके हैं हम।
हुँ, लेकिन एक बात भी आप लोग मान लीजिए कि आप लोग न्यू जनरेशन हैं। अगर आप लोग चाहें तो भोजपुरी की दशा और दिशा दोनों बदल सकते हैं।
आप पहले की जनरेशन में जा रही हैं तो सबसे पहले आप जिनका भी नाम लीजिएगा उनका सबसे पहला हिट गाना बता दीजिए ना हमको कि कोई साफ सुथरा गाना उनका बजाओ।
हुँ। हुँ।
बता सकती हैं हमको? बता सकती हैं आप हमको? सबसे पहले आप पहले की जनरेशन में जाना।
हुँ, मतलब स कि, किसी ने भी शुरुआत की है तो अश्लीलता से ही शुरुआत की है। कहने का
सुनिए ना, गोपाल राय जी का विष्णु ओझा, एक मिनट रुकिएगा, विष्णु ओझा जी, आर्केस्ट्रा का मतलब ये है कि बजा करके इन लोगों का कहानी ये है कि रात भर माजा ले लिए, सवेरे जाके सूत रहे हैं आराम से, ठीक है।
हुँ। हुँ।
आर्केस्ट्रा लोग गाना लोग क्यों गाता है? एंटरटेनमेंट के लिए, मनोरंजन के लिए गाता है, गाते हैं।
हुँ।
हम लोग भी मनोरंजन के लिए ही गाते हैं।
हुँ।
कोनो शादी ब्याह में आप भक्ति जागरण तक एकदम बजा के नाच लीजिएगा, सुकून से रह जाइएगा।
हुँ।
शादी ब्याह में एकदम जन्मदिन
क्या शादी ब्याह में अश्लीलता के अलावा कुछ नहीं बचता है?
बाजेला दुए चार गो, जितने देर आपके पूर्वज बड़े बुजुर्ग थोड़ा इज्जतदार बैठे हैं ना, तब तक भी कुछ ना कुछ चटक बजता ही है।
हुँ।
और ये सब कुछ नहीं है, ये सब एक माइंड है, अपना अपना सोच है। देखिए चीता चीता में फर्क होता है दीदी, आपकी सोच उनकी सोच उनकी सोच, यहाँ पे सबकी सोच में फर्क है।
हुँ। हुँ।
हम कुछ करेंगे तो ही पब्लिक सोचेगी ही, अगर हम ये सोचेंगे कि साला हम कर रहे हैं ये कर रहे हैं तो वो क्या सोचेगा, तो फिर साला अगर हम ये करेंगे तो वो फिर सोचेगा क्या।
हुँ।
हमको तो कुछ हटके करना है, हम कुछ हो करेंगे तो सोचबे करेंगे, क्योंकि उनका सोचना काम है और मेरा करना काम है। चीता चीता में फर्क होता है, एक चीता वो होता है जो अर्थी पे इंसान को सुलाया जाता है और एक वो चीता होता है जो जंगल में पाया जाता है।
हुँ।
तो अपनी अपनी सोच का तरीका है दीदी, अपना अपना सोच बदलिए। अगर आपको लगता है कि ये गाना अश्लील है,
मतलब अ, खुलेआम बोल रही हैं कि आप अपना ही सोच बदल लीजिए, हम तो अश्लील गेबे करेंगे।
नहीं, आप अच्छ, मैंने क्या बोला, आप अच्छे गाने को प्रमोट कीजिए, मैं अच्छा गा रही हूँ, गाऊंगी, कोशिश करूंगी कि मेरा छवि एक अलग प्रकार से बनी रहे, लेकिन उसके लिए आप लोगों को भी तो, इन लोगों को भी कुछ ना कुछ सुधरना पड़ेगा।
हुँ। हुँ।
मैंने क्या बोला, थंबल दिख रहा है जी कि अच्छा खराब है, पोस्टर दिख रहा है खराब, आप उस पर क्लिक क्यों कर रहे हैं?
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
अकेले तान्या झा चाहे कोई अदरवाइज कोई भी इस गाने को सोलह मिलियन तो नहीं पहुंचा सकता है ना जी।
हुँ।
आप जवाब दे सकती हैं हमको, आप पढ़ी लिखी होंगी।
क्लियर बोल दीजिए कैमरा पे कि ना मेरा अश्लील गाना आप लोग सुनो, ना मैं अश्लील गाना गाऊँगी।
मेरा नहीं, आप लोग किसी का मत सुनिए।
किसी का भी हाँ, किसी का भी अश्लील गाना सुनिए मत और मैं अश्लील गाना नहीं गाऊँगी।
अगर आपको लग रहा है हम असली, देखिए हम कुछो नहीं गाएंगे भैया, हमको कुछो गाने की जरूरत नहीं है।
हुँ।
मेरा जो खर्च है हमको दे जाइए भैया, हम कुछो नहीं गाएंगे। जिस जो मेरा दुकानदारी जिस चीज से चल रहा है वो तो हम करेंगे ही करेंगे।
हुँ। हुँ।
ये हम लोग विक्रेता है, जो हमारा बिकेगा वही ना हम अगले दिन मार्केट में लेके निकलेंगे जी। जो बिकेगा नहीं हम क्यों लेके निकलेंगे?
हुँ।
हम अच्छा केला, अच्छा अगर मतलब चीज़ लेकर के निकलेंगे, मेरा अच्छा अगर नहीं बिक रहा है तो अगले दिन हम मतलब ये करके निकलेंगे, फिर से लेकर के निकलेंगे।
हुँ। हुँ।
अगर फिर से नहीं बिकेगा, अच्छा केला ले लो, अच्छा केला ले लो, पचास बार हम चिल्लाएंगे, वो नहीं बिकेगा, तो फिर तो मजबूरी मुझे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा ना।
हुँ। हुँ।
ए, एक लड़की अ, बहुत कुछ सुधार सकती है, ठीक है?
कोई बात नहीं। इधर के काट दिया कुछ के वर्डिंग वाला समझ में नहीं आया अकेला वाला हाँ।
हाँ, एक एक लड़की बहुत कुछ सुधार सकती है, ठीक है?
हम्म।
आप एक महिला हैं और महिलाओं के ही ऊपर टिप्पणी करके अ, यार और भतार वाले गाने गा देती हैं, कहाँ तक शोभा देता है?
सुनो ना सुनिए मेरी बात।
और दूसरी बात कि आ, आपकी जो बेटी होगी, आगे जाके आप माँ बनेंगी, आपकी जो बेटी होगी और बेटी अगर आपसे पूछती है कि मम्मी ये यार और भतार वाले गाने आपने क्यों गाए हैं, तो क्या बोलिएगा उसको?
सुनिए अब मेरी बात मेरी बात। मैं जवाब देती हूँ आपको यार आपको क्या लगता है भतार अश्लील वर्ड है? पढ़ी लिखी हैं कितनी पढ़ी लिखी हैं आप?
अच्छा ये पढ़ी लिखी का बात नहीं है, भता भतार खेसरिया भतार क्यों होगा?
एक मिनट मैं जवाब दूँ।
किसी भी लड़की का भतार खेसरिया क्यों होगा?
मैं जब मैंने क्या बोला भतार।
हम्म।
भतार का मतलब ये क्या है कि जो आपका भरण पोषण पूरा करे।
हम्म।
हमारा भोजपुरी में।
क्या खेसारी जी पूरी लड़की समाज का भरण पोषण पूरा कर रहे हैं?
मैंने खेसरिया भतार मैंने अभी से पचास बार आपको बता दिया समझा दिया कि इस गाने का अगर जवाब मांगना है तो आप एक बार राइटर से मिलना पसंद कीजिएगा। और रही बात भतार और यार कोई वर्डिंग इस दुनिया में एक बात बताइए आपको हमारी भोजपुरी अश्लील दिख रही है।
हम्म।
और बॉलीवुड में बिकनी पे शूटिंग हो रहा है आपको वो अश्लील नहीं दिख रहा है।
हम्म।
आप हमारी भोजपुरी को सुधारने चली हैं।
हम्म।
बॉलीवुड बॉयकॉट हो रहा है।
बॉलीवुड बॉयकॉट क्यों हो रहा है?
ब्रह्मास्त्र बाइकआउट हो गया है लाल सिंह चड्ढा हो गया।
ब्रह्मास्त्र जैसी जो मूवी है जो हिंदुत्व पे बनी है वो भी बॉयकॉट हो रही है। तो क्या चाहती है कि एक अश्लीलता की वजह से पूरा भोजपुरी बॉयकॉट हो जाए?
आप हमारे आप हमारे बिहार में है ना? हम हम ही गा रहे हैं तो अश्लील है दुनिया गा रहा है अश्लील नहीं आपको एक बात ठीक है।
सब अश्लील है, जो अश्लील गा रहा है वो अश्लील है।
सुनिए मेरी बात आपको लगता है ना कि हम अश्लील हैं?
हम्म।
बिकेगा हम विक्रेता हैं जो मेरा बिकेगा वो हम गाएँगे।
जो सरकार नियम कानून लाएगी बिहार में वही नियम कानून पे जनता चलेगी।
सुनो सुनो।
जो गाने आप परोसेंगे समाज में वही गाने जनता सुनेंगी, ना आप अश्लील परोसिए ना सुनेगी जनता।
मैडम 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 हमार बतिया सुनो तो बार बार कहीं पॉइंट पर घूरत तड़ू। उन तो गाने से पहले हम आपसे पूछेंगे जी कि हम क्या गाएँगे नहीं गाएँगे?
हम्म। हम्म।
हम आज़ाद हैं ना जी?
हम्म।
आज़ाद हैं हम। मेरा जो मन करेगा हम वो गाएँगे।
हम्म।
अगर आप अच्छा सुनते तो आज मैं अश्लील नहीं गाती ना जी। मुझे ये नौबत ही नहीं आता ऐसा गाने का। आप ये चीज़ क्यों नहीं मानती हैं? मेरा
तो मिला जुला के बात इतनी है कि मान चुकी हैं कि जो पब्लिक सुनेगी वही गाऊँगी।
सुनो पब्लिक सुनेगी।
हम्म।
पहली बात, एक बात हमको जवाब दीजिएगा, अभी जो दुर्गा पूजा में विसर्जन होगा पाँच सात दिन बाद, कितने दिन आप जा करके उनको देख सकते हैं, वो लोग वही बजाएँगे, आप लाख कुछ कर लीजिए, आज भर ढील दा, ढूंढी जनी छील दा, देवरा ढूंढी चटना बा, डॉट डॉट डॉट, फलना ढीम का जो भी है।
हम्म। हम्म।
आप उसको मना कर सकती हैं तो आप हम हम असली गाना छोड़ देंगे, बोलिए।
हम्म।
आप अगर पब्लिकों को मना कर सकती हैं तो हम कलाकार बंद कर देंगे।
क्या ये गाना पब्लिक ने परोसा है? ये गाना किसी कलाकार ने ही परोसा है समाज में?
भरोसा नहीं। सुनिए मेरी बात, सुनिए मेरी बात, जब आप इस बात पे आ रही हैं ना, आप हमको मजबूर कर रही हैं।
हम्म।
जब आप अगर पब्लिक नहीं सुनती तो इतना वो लोगों ने असली लगाया ना कि इसको ट्रेंडिंग में ला दिया है।
हम्म।
ढोणी देवरा ढोणी।
तो मिला जुला के बात इतनी ही है कि सरासर अब कलाकार पब्लिक पे आरोप लगा रहे हैं कि अगर आप अश्लील सुनेंगे तो हम अश्लील गाएँगे। लगातार इससे पहले मैंने जितने भी इंटरव्यू लिए, जितने भी कलाकार जो अश्लील गाने गा चुके हैं, वो इतना ही बोलते हैं कि पब्लिक अगर सुनेगी तो ही मैं अश्लील गाने गाऊँगा या गाऊँगी। तो अब पब्लिक डिसाइड करेगी कि मुझे अश्लील सुनना है या अच्छे गाने सुनने हैं, माँ बाप के सामने सुनने हैं या बहन या फिर माँ के सामने सुनने हैं, ये पब्लिक डिसाइड करेगी। अब कलाकार आप पे आरोप लगा रहे हैं और जो ज़्यादा बुद्धिजीवी लोग हैं वो कमेंट में बता सकते हैं कि क्या इन्होंने सही बोला, पब्लिक पे आरोप लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए। देख।
अपने सपनों के आशिया को दे एक नई पहचान माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के साथ, जो है ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर ऑफ
कजारिया देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं।
और जहां मिलती है सभी प्रकार के Indian and imported granite marble sanitary एवं कोटा स्टोन का अनोखा एवं आकर्षक संग्रह।
माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड मतलब a complete floor solutions।
New Zero Mile Dadar Road MUZAFFARPUR call double nine three four seven five three triple one.